अभिसेक पांडे अपनी दूसरी पत्नी के साथ रह रहा था जिसकी भनक लगते ही उक्ट बैकती के पहली पत्नी रागनी कुमारी लालगंज के सिनेमा रोड श्थित एक नीची मकान में पहुँचकर जम करहंगा मा किया जिसके बाद डायल 112 की पुलिस को इसकी सुचना दी गई पुलिस के पहुचने से पहले अभिसेक पांडे अपनी दूसरी पतनी को लेकर मौके से फरार हो गया वहीं रागनी कुमारी ने बताई की उसकी साधी 2012 में हुई थी जिसके बाद अभिसेक पांडे से दो बच्चे भी हैं लेकिन अभिसेक पांडे अपनी ही साधी सुदासाली को चोरी चुपके भगा कर उससे साधी कर लिया और लालगंज में आ कर रहा रहा था जिसकी सुचना रागनी के भाई को मिला रागनी के भाई जब लालगंज आया तो उसकी दूसरी बहन अपने ही भाई के साथ जगरा कर लिया फिर रागनी के भाई ने अपनी बरी बहन रागनी को इसकी सुचना दी और देर साम रागनी ल लालगंज पहुंच कर जम कर हंगामा किया हाला कि डायल 112 की पुलिस मामले की थोड़ थाम करते हुए प्रित पक्ष को लालगंज थाना पर जाकर लिखतावेदन देने की बात कहीं है कौन था रूम में कौन रहता था तुमारे बहनोई का बीवी तुम कौन हो उसका दो बच्चा उसको घर पे छोड़के अथा बहनोई के साथ तुम रहता था यहां तुमको कैसे पता चला कि उसका दूसरा बीवी है कर दा दोसरा नाम है तुम्हारा भी फैदा हो तुम्हारा ही दोनों पहां तुम्हारा ही था है वो जो दूसरी लगए वो आपकी बाहन है आप बरी बाहन है कि छोटी बाहन है अच्छा वो जो है छोटी है उसे साधी कर चुका है आपको कैसे पता चला कि यहां है हम का पता चला है तो तिन पहले मार्पीट कि आप हाइगा ने और वू इसको पूम आ रहा है यह हम यहां पर आए तो हम आए तो हम रहना चाहा रहे थे उसके साल लेगे वो नहीं रखना चाह रहे हमारा बुरो बच्चा है छोड़ा थोड़ा हम कहां जाएंगे आपका साधी कब हुआ था पहले आपका साधी हुआ कि आपके साथ नहीं रहता है लालगज में रहता है इसे आपका भड़ कहां हुआ मेरा इखार मुझे अपका भड़ा थे नहीं के वहां हुआ हुआ है क्या नाम है आपका क्या नाम है पिदाजी का नाम पापा नहीं है ठीक झालगज में रहता है आपका भड़ कि आपका भड़ा प्रेश जाए हुआ है